हेलो थ्री एंड फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो चैनल पे। अगर लाइक का बटन तो दिखेगा नहीं है ना, क्योंकि सब्सक्राइब का बटन होता है, तो दबा दो यार। अगर थोड़ी सी इज्जत बची हुई तुम लोगों के अंदर और नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर दो भाई। नहीं आ रहा पसंद तो फिर देखो ही मत, और पसंद आ रहा है तो कर दो। नहीं मतलब धिक्कार है ज़िंदगी में, इतना मक्कार तो कोई नहीं होता जितने तुम सब लोग हो। लाइक तो तुम लोग करोगे नहीं, इसीलिए मत करो ना, मैं बोलूँगा बिल्कुल मत करो लाइक, अब छोड़ दो, ऐसी तैसी में जान दो वीडियो भी, अब ऐसे ही आने भी हैं वीडियो, ठीक है। comment जाके ज़रूर कर दियो, इतना तो कर दियो ताकि पता चल सके तुम लोग के दिमाग में चल क्या रहा है। आ जाओ देखते हैं पिछले एपिसोड में क्या हुआ था। तो पिछले एपिसोड में हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि जो यान की फाइट हो रही होती है उन तीन चमन चूतियों के साथ। तीनों चमन चूती एक चीज़ तो समझ गए होते हैं कि जॉन को हराना मुश्किल है, बट फिर भी जॉन से फाइट करते हैं तीनों मिलकर। तीनों का कंबाइन अटैक जॉन की तरफ बढ़ता है और जॉन उसे काफ़ी आसानी से टैकल करके रिजॉल्व भी कर देता है। जो देखो उन्हें एक बात तो समझ में आ गई थी कि नहीं, अटैकों के साथ जो यान को वो तीनों लोग भी नहीं हरा पाएंगे। लेकिन तभी अचानक ही जॉन की तरफ बढ़ गया होता है एक पावरफुल प्रेशर, जो कि स्पिरिचुअल पावर का प्रेशर होता है, जिसने जो यान को पूरी तरीके से जकड़ रखा था। लेकिन जॉन भी सोलिटर क्लोन से जकड़ा हुआ होता है, इसीलिए जो यान को इससे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता। देन हम लोगों ने एक और चीज़ देखी होती है कि जो यान की आंखों के सामने अपीयर होता है वो फोर्थ पर्सन, जिसकी पावर एल्यूजनरी रियलम पर थी, वो अपनी पावर से जो यान के ऊपर एक फॉर्मेशन से अटैक करता है। जो देखो यान कहता है, ओए गोयान बाहर आबे, देख इसको उड़ी पे है। दूसरा वो बंदा जॉन की टेक्निक्स और टेंटिकल्स को देखकर कहता है, ओह तुम तो उससे ज़्यादा मिलते जुलते हो, जिसे कहते हैं सोली टकलिंग। जो देखकर जॉन कहता है, ओह okay thank you thank you, but तुम मरने वाले हो। जिसके बाद हमने देखा हुआ होता है गोयान उसकी फॉर्मेशन को तोड़ देता है, तो बंदा और नाराज हो जाता है कि हमारी फॉर्मेशन ब्रेक करते हो। वो उस फॉर्मेशन को फिर से क्रिएट करता है, गोयान फिर तोड़ देता है, इस बार तो परखच्चे उड़ा देता है। लेकिन बंदा हार नहीं मानता भाई, वो थर्टीन गेट की कोई फॉरबिडन टेक्निक अपेयर करके जॉन के ऊपर प्रेशर बनाता है। जो देखकर गोयान कहता है जाना बे चूतिए, ये तो चोरी की गई टेक्निक है, वो भी कंप्लीट नहीं है, देख मैं पूरी कर देता हूँ। गोयान उसे पूरा कर देता है और चौबीस गेट अपेयर कर देता है। अब तक तेरह थे, वहाँ चौबीस आ जाते हैं। जो देखकर बंदे की छत्तीसों हरी हो चुकी होती, बत्तीस ही हरी हो चुकी होती है भाई। बंदा समझ गया होता है कि ये वो बंदे नहीं है जिससे वो निपट सकता है, लेकिन मरता क्या ना करता, अब तो उड़ता हुआ भाला ले लिया था तो करना ही पड़ेगा। तभी गोयान ने ये टेक्निक जोयान को दे दी होती है और इसका कंट्रोल भी। हालांकि जॉन के लिए हैवी था, बट सोलीटेक क्लोन के साथ जोयान इसे कैरी कर सकता था। एपिसोड मैंने वही एंड किया था, तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। आओ देखते हैं इस एपिसोड में क्या होने वाला है। तो जो यान इस एपिसोड की स्टार्टिंग के दौरान हम देख सकते थे कि आधा धुंध सोल का यूज कर रहा होता है, लेकिन जॉन सोलिटर क्लेन की सोल पावर को बचाना भी चाहता था, क्योंकि जॉन को पता था कि इसे गैदर करना काफी मुश्किल है और फ्यूचर में सोलिटर क्लोन जॉन की काफी मदद करने वाला था। साथ ही भले ही गोयान ने इस फॉर्मेशन को कंट्रोल कर लिया हो, कम से कम इसके अंदर डोमेन रेबल की स्पिरिचुअल पावर के साथ कंट्रोल करने का मौका नहीं था। जिसके बाद जोयान अचानक उस आदमी की तरफ देखता है जो जोयान को गर्म निगाहों से देख रहा होता है। उसे पता था कि यह फाइट लाइफ और डेथ की है।
इस फाइट में केवल हार और जीत डिपेंड नहीं करती, एक मरेगा और एक बचेगा। और अब उसका एकमात्र थॉट यहाँ से भागने का था, लेकिन उसने यह फॉर्मेशन खुद बनाई थी और उसकी खुद की बनाई फॉर्मेशन ने उसे लिपेट लिया होता है, इसीलिए अब इससे निकल पाना इम्पॉसिबल था। साथ ही साथ उसने तो थर्टीन गेट अपेयर किए थे, लेकिन यहाँ पर ड्यूटियान के 24 इमॉर्टल गेट्स ओपन हो गए होते हैं और 24 के 24 गेट्स ने घूमना शुरू कर दिया होता है, जिससे जो स्पिरिचुअल पावर निकलती है वो चौंकाने वाली होती है, यहाँ तक कि उस आदमी की आंखों के सामने अंधेरा छा गया होता है। हालांकि इसमें कोई रियल पावर नहीं थी, लेकिन अगले ही पल उस बंदे की फिगर में अचानक ही हलचल बंद हो गई होती है, आंखें फैल गई होती हैं और उसकी बॉडी से एक बड़ी सी शैडो, जो कि केवल एल्यूजनरी रियल्म के स्पिरिचुअल पावर वाले बंदे के पास ही हो सकती थी, जिसे कहते हैं धर्मा स्पिरिट बॉडी, वो उसके बॉडी को त्याग देती है और वो अपने सोल को कंट्रोल करते हुए और अपने थॉट्स का यूज करते हुए अपने थॉट्स और पावर को कंट्रोल कर रही होती है। साथ ही उसे बंदे को समझ में आ गया था कि इस फॉर्मेशन का जो रियल काम है वो लोगों को मारना नहीं बल्कि सोल को सील करना है। हालांकि अगर सोल के बिना अगर बॉडी अभी भी इमॉर्टल लेवल पर है तो ये वास्तव में डेथ का एक और तरीका माना जा सकता था। दोस्तों जो यान जानता था कि सामने वाले की सोल ट्रू एल्यूजनरी रेलम पर है, जबकि वो जिस स्पिरिचुअल पावर को शो कर पा रहा है वो केवल सोल ईटर क्लोन की ही पावर है, इसीलिए दोनों की पावर में और समझ में काफी बड़ा डिफरेंस होता है। तब यान कहता है क्या ये है ट्रू एल्यूजनरी रियलम। हालांकि इस टाइम पे जो यान का पल्ला भारी था, फिर भी उस आदमी के स्पिरिचुअल पावर एरिया ने उसे अभी तक बचा रखा होता है। लेकिन ये जो गेट होते हैं अभी भी तेजी से गुजर मतलब घूम रहे होते हैं और इनसे निकलने वाला प्रेशर अभी भी बढ़ता जा रहा होता है, जिससे बेचारा बड़ी मुश्किल से विरोध कर पा रहा होता है। इस सीन को देखकर जोयान भी काफी हैरान होता है। हालांकि जोयान के पास पहले से ही कोल्ड स्काई चिल और soul mill stone soul mill wheel दो पावरफुल स्पिरिचुअल पावर वाले फॉर्मेशन अटैक थे, लेकिन उसके कंपैरिजन में ये फॉर्मेशन बाप था बाप। हालांकि टेक्निक्स लगभग एक ही जैसी थी, लेकिन स्पिरिचुअल प्रेशर का जो प्रेशर बनाने का तरीका था वो इस टेक्निक के साथ काफी खतरनाक था। ये गेट इतनी स्पीड से घूमकर पावर के गैप को कम करते हुए सामने वाले बंदे के ऊपर प्रेशर बना रहे होते हैं कि सामने वाले बंदे के पास निकलने का कोई टाइम नहीं था और उसकी सोल दे दनादन दे दनादन हैवीली इंजर्ड होती जाएगी तब तक जब तक कि वो हार ना जाए। और जॉन को इस बात से हैरानगी हो रही होती कि वो इस फॉर्मेशन को सीधे तौर पर एक एल्यूजनरी रियलम के स्पिरिचुअल पावर के पावर हाउस को दबाने के लिए यूज कर रहा है। मतलब सोच रहे हो चुट्टू पुट्टू को तो ऐसे ही निपटा देगा। साथ ही जॉन जैसे फॉर्मेशन में कुछ ज्यादा इंटरेस्ट नहीं था, अचानक ही उसे इस फॉर्मेशन में इंटरेस्ट आ जाता है कि वाह ड्यूटियान 24 immortal gates, I love it, I love it, I like it. बेशक इसका आधार यह है कि जोयान को इसे यूज करने के लिए एल्यूजनरी रियलम की स्पिरिचुअल पावर को हासिल करना होगा, वरना थाउजेंड्स ऑफ सोल्स यूज करनी होंगी सोल ईटर क्लेन की क्लोन की, जो कि काफी ज्यादा खपत थी। हालांकि ये फॉर्मेशन काफी पावरफुल है, फिर भी इसका यूज करने से पहले इसके सपोर्ट के बारे में आपको जरूर सोचना होगा, क्योंकि आपको एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना के रखना होगा, वरना ये आपके ऊपर भी काफी ज्यादा प्रेशर डालेगी एनर्जी की कमी का। लेकिन आखिरकार अपोनेंट इस टाइम पे एल्यूजनरी रियलम का एक स्ट्रॉन्ग पर्सन था और वो धीरे धीरे एकदम क्रेजी सिचुएशन में एंटर कर चुका होता है। उसकी स्पिरिचुअल पावर उन्मत्त मतलब पागलों की तरफ बढ़ रही होती है। ऐसा लग रहा होता है कि उसकी स्पिरिचुअल पावर किसी भी कीमत पर इन 24 इमॉर्टल गेट्स को डिस्ट्रॉय करना चाहती है और वो चिल्ला चिल्ला के कह रहा होता है, इस फॉर्मेशन के साथ मुझे नष्ट करना इम्पॉसिबल है, इस फॉर्मेशन के साथ तुम मुझे नहीं मार सकते, नहीं मार सकते, नहीं मार सकते, तोड़ दो, तोड़ दो, तोड़ दो, इस सील को तोड़ दो। ये बंदा पागलों की तरह दहाड़ रहा होता है, लेकिन वास्तव में ये स्पिरिचुअल अटैक भी कर रहा होता है। फॉर्मेशन को तोड़ने के अलावा फॉर्मेशन की आई को भी खोद रहा होता है, क्योंकि उसके बाद फॉर्मेशन को तोड़ना थोड़ा सा आसान हो जाएगा, क्योंकि वो जुआन को हराना चाहता है तो इस टाइम पे उसे इस फॉर्मेशन के कंट्रोल से बाहर आना होगा। दूसरी तरफ जुआन ने केवल अपनी सोल में एक तेज चीख सुनी होती है, जुआन के कानों से खून आ रहा होता है, यह देखा जा सकता था कि इल्यूजनरी रियल्म की स्पिरिचुअल पावर रखने वाला बंदा कितना ज्यादा स्ट्रांग होता है, उसे कम करके नहीं आका जा सकता। जो यान बिल्कुल भी संकोच नहीं करता और बड़ी मात्रा में जो सोल कोई होती है इस फॉर्मेशन में डाल देता है, जिससे ये डिस्ट्रॉय हो रहे गेट वापस से स्टेबल हो जाते हैं और एक बार फिर से पावरफुल स्पिरिचुअल पावर इस बंदे को कुचलना शुरू कर देती है, जिससे अब इसकी स्पिरिचुअल बॉडी कांप रही होती है, आवाज भी कांपने लगी होती है। साथ ही इस फॉर्मेशन के बारे में बोलते हुए जो डॉग आई होती है वो तुरंत कहती है, आज मेरी किस्मत काफी अच्छी है, मैंने इस फॉर्मेशन को आपके लिए कंप्लीट किया है, आपको इस तरीके से नहीं रोना चाहिए। और घुटने टेके उस बंदों को चीखते चिल्लाते देखकर गोयान काफी हैरान होता है कि मैंने तो मदद की यार, तेरे पास आधा था मैंने पूरा कर दिया। लेकिन डॉग आई की नजरों में ये सब सीन बहुत छोटे मोटे थे। डॉग आई कहता है यार ये मजा नहीं आ रहा, बड़े बड़े सीन दिखाओ, समझ रहे हो ना, बड़े बड़े। डॉग आई देखता है बड़े बड़े सीन। इस टाइम पे लुओ सेंग और बाकी के दो आदमी भी घबरा गए होते हैं कि आखिरकार हुआ क्या। वो तुरंत ही कहते हैं ब्रदर के किंग क्या कुछ गड़बड़ है, क्या कुछ हुआ उनके साथ, गड़बड़ लगती है। लुओ फी, लुओ सेंग, यी हू तीनों चूतिया नहीं होते, वो ऑब्वियसली जानते थे कि प्रेजेंट टाइम की सिचुएशन क्या है। ईहू तुरंत ही कहता हमें क्या करना चाहिए, और लुओ सेंग की तरफ देखता, लुओ सेंग के इंप्रेशन भी उदास होते हैं, वो तुरंत ही कहता मुझे डर है कि के किंग हार जाएगा, हमें तुरंत पीछे हटना होगा, एक बार अगर के किंग हार गया तो हमारे पास भागने का मौका नहीं होगा। जो देखकर वो लियूफी तुरंत ही कहती तो क्या आप चाहते हैं कि हम ब्रदर के किंग को इग्नोर कर दें। जब लुओ सेंग लुओफी को देख रहा होता है तो इस टाइम पे इन फीलिंग्स के बारे में उसके पास सोचने का टाइम नहीं होता। वो तुरंत ही कहता है हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है, हम यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग कुछ भी नहीं कर सकते। हालांकि के किंग ने उनकी मदद की थी, लेकिन इस प्यार और काइंडनेस के लिए वो के किंग के साथ अपने आप को दफन तो नहीं करेंगे। आखिरकार अपनी जान और जान दोनों जरूरी होती है लोगों के लिए, पहले लोग अपनी ही बचाते हैं जान। आखिरकार चाहे ह्यूमन हो या गॉड, सेल्फिश बिहेवियर हर किसी के पास होता है। लो सेंग तुरंत कहता है चलो भागो। जैसे ही उसने यह कहा होता है तीनों ही लोग ब्राउन फॉग में पीछे हटने के लिए तैयार होते हैं और केवल यहाँ से भागकर ही और, और ऊपर जाकर ही वो जान से छुटकारा पा सकते थे। लेकिन इस टाइम पे लुओ सेंग के एक हाथ में एक रिंग चमकती है और रेड डेमन सीलिंग रोप अचानक ही निकलती है। हालांकि ये रोप निकलते ही लुओ सेंग तुरंत ही कहता है जाओ और उसे जकड़ लो। जो देखकर रोप तुरंत ही आगे की तरफ जा रही होती है कि अचानक ही जैसे ही वो ये वर्ड सुनती है तो पीछे की तरफ मुड़कर इन तीनों को ही जकड़ ले। बहन जो सॉरी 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 भाई, क्या ही रोप है भाई। I love it, I totally love it भाई, आई टोटली लव इट भाई। इस रोप ने इन तीनों को जकड़ लिया है जो भागने वाले थे। जो देखकर लुओ सेंग चौंकते हुए तुरंत कहता डैम इट, तुम क्या चाहती हो ब्लडी बास्टर्ड। लुओ सेंग का तो चेहरा ही राख हो गया होता है और वो रोने लगता है कि यह कैसा ट्रेजर है जो एनिमी को बांधने के बजाय अपने मास्टर को ही बांधता है और धोखा करता है। लुओ सेंग गुस्से में इसे गालियां भी दे रहा होता है। साथ ही उसने इस डेमन सीलिंग रोप के अंदर से अपना ब्लड मार्क हटा दिया होता है और इसे पूरी तरीके से मास्टरलेस चीज में बदल दिया होता है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहते हैं आप, आप पूरी तरीके से फ्री हैं, अब तो आप मुझे जाने दे सकती हैं ना, क्योंकि इस डायमंड सीलिंग रोप से वो तीनों लोग बंधे हुए होते हैं और लुओ सेंग को अब एकदम गुस्सा आ रहा होता है। तभी अचानक उसकी नजर एक डायरेक्शन पर चली जाती है जहां एक ब्यूटीफुल लड़की खड़ी हुई होती है अपनी बाहों में खरगोश पकड़े हुए। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहते ओह ऐसा लगता है कि आपने मुझे ढूंढ लिया। <laughs> और एम्प्रेस मुंह ढक के हंसने लगती है कि भंड इंसान रोप तो छोड़ दे, किसी का बाप भी मेरी मर्जी के आप हिसाब से तुम लोग को यहाँ से जाने नहीं देगा। साथ ही एम्प्रेस एकदम चिल खड़ी हुई होती है जैसे उसे कोई डर ही ना हो भाई, ना डर ना चिंता ना फिकर, एकदम ब्यूटीफुल और ब्यूटीफुल अट्रैक्शन चारों तरफ बिखेरती हुई। तभी एम्प्रेस कहती चिंता मत करो क्योंकि तुमने मेरे पति पर अटैक किया है, इसीलिए अब यहाँ से कोई नहीं जा सकता, इसीलिए तुम तीनों को यहीं रहना होगा। इसके बाद वो जो चाहेंगे आपके साथ करेंगे, अगर वो चाहेंगे कि आपको छोड़ दिया जाए तो आपको छोड़ दिया जाएगा, अगर वो चाहेंगे कि आपको मार दिया जाए तो आपको मार दिया जाएगा। साथ ही ये तीनों लोग काफी हैरान होते कि एम्प्रेस उनके बगल में थी और उन्होंने कभी नोटिस ही नहीं किया। मानो वो समझ गए हो कि जो ये डेमन सीलिंग रोप है ये इस लड़की के चक्कर में उनका ऑर्डर नहीं मान रही थी। तभी वो तुरंत ही कहता है ठीक है, ऐसा लगता है कि तुम एक डिफॉल्टर पर्सन हो, लेकिन मैंने आपको बिल्कुल भी हर्ट नहीं किया, इसीलिए आपको भी ऐसा नहीं करना चाहिए। क्या आपको डर नहीं है? हालांकि बंदा भी यहाँ पे एम्प्रेस से बातचीत कर ही रहा होता है कि तभी डेमन रॉक इन्हें और कस के जकड़ लेती है, जिससे इनके मुंह से आह निकल जाती है। जो देखकर लुओ सेंग तुरंत ही कहता है तुम, तुम मुझे क्रूअल होने के लिए दोष नहीं दे सकती लड़की, अगर तुम मेरे हाथ लगी तो मैं तुम्हें मार दूंगा। इस टाइम पे ऐसा लग रहा होता है कि इस रोप को तोड़ देना चाहता है। हालांकि लो सेंग एक्शन लेने ही वाला होता है कि तभी एम्प्रेस हल्के से अपने हाथ को लहराती है और तीनों की तरफ हल्की सी फ्लावर की एक स्मेल उड़ जाती है और एम्प्रेस की तरफ देखते हुए इनकी आंखों का जुनून बदल गया होता है। तभी एम्प्रेस हल्की सी स्माइल पास करती है। हालांकि एम्प्रेस यहाँ पे चाहे कुछ भी कर रही हो लेकिन उसकी नजरें हमेशा ही सिर्फ जो यान पर टिकी हुई थी और वो जो यान को ही देख रही थी। वो तुरंत ही कहती है लड़कों को अट्रैक्ट करना कितना आसान है, बस ये अट्रैक्ट नहीं हो रहा। और एम्प्रेस काफी उदास दिख रही होती है। भाई एम्प्रेस का कोटा अभी भी पूरा नहीं हुआ है। इस टाइम पे ड्यूटियान 24 फॉर्मेशन भी धीरे धीरे गायब हो जाती है, जिसका जो पावरफुल इफेक्ट होता है वो क्रिएट होता है और चारों तरफ फैल जाता है। यहाँ तक कि इल्यूजनरी रियलम की स्पिरिचुअल पावर रखने वाला जो स्ट्रॉन्ग पर्सन था केकिंग, उसकी बॉडी जो लगभग 100 फीट की थी स्पिरिचुअल बॉडी, वो अब दर्जनों फीट की रह गई होती है। और फॉर्मेशन को तुरंत तोड़ने के बाद केकिंग अपनी आंखें खोलता है और बिना किसी हिचकिचाहट के उसकी आंखों की पुतलियों पर एक लाइट बॉल घूम रही होती है। साथ ही उसकी आंखों के खोलते ही आसपास का पूरा ही एरिया घने फॉग से ढक गया होता है। केकिंग हारने के बाद यहाँ से भागने की स्ट्रेटजी बना ही रहा होता है कि तभी हमें एक प्यारी सी आवाज़ सुनाई देती है, ओ लिटिल डेमोनिक रोप, जाओ और जो भाग रहा है उसे पकड़ लो, किसी को भागने मत दो। ऐसे करते एम्प्रेस प्यार से उस रोप की तरफ देखती है और पतले पतले कूल्हे लहराते हुए जो यान की तरफ बढ़ने लगती है। एम्प्रेस तो कमाल की लग रही है भाई।
बे नोबल पे आओ। तो ये जो डेमन रोप होती है बिना किसी हिचकिचाहट के इन तीनों को छोड़कर सीधा ही उनके तरफ बढ़ जाती, क्योंकि ये तीनों तो अब लट्टू हो चुके होते हैं एम्प्रेस के प्यार में, बेकार में। इस टाइम पे जो है ये देखता है तो उसकी भौहें चढ़ गई होती है कि आखिरकार केकिंग करने क्या वाला है, लेकिन तभी जॉन देखता है कि केकिंग को एक रस्सी ने बांध लिया है। जो देखकर जॉन थोड़ा सा हैरान होता है, उसे उम्मीद नहीं थी कि ये चीज़ वास्तव में इतनी हैरानगी वाली होगी कि ये सोल को भी बांध सकती है। साथ ही पहले लुओ सिंह, अब केकिंग। हालांकि ऐसा लगता था कि केकिंग इसे कंट्रोल कर रहा है, लेकिन इस रोप के अपने खुद के भी थॉट है और यह पूरी तरीके से कंट्रोल से बाहर हो गई है। जब जियान एम्प्रेस की तरफ देखता है तो वो समझ गया होता है कि इसे कंट्रोल से बाहर सिर्फ एक ही पर्सन कर सकती है, वो है एम्प्रेस। साथ ही यहाँ पे हर बार एम्प्रेस बेवजह ही गायब हो जाती थी और हर बार जब वो अपेयर होती थी तो जियान को देखते उसकी आंखों में साइन होती थी। साथ ही हर बार लौटते टाइम उसके कपड़े बदल जाते थे और नए कपड़े का सेट होता था जो कि और भी हसीन होता था। ऐसा लगता है इस लड़की ने केवल अपनी स्टोरेज में कपड़े ही रखे हुए थे। साथ ही इसे देखते हुए जॉन को अपनी वाइफ्स की याद आ गई थी, क्योंकि वो लड़कियां भी कपड़ों को ही प्रायोरिटी देती थी। जो यान अपने मन में सोच रहा होता है कितनी जल्दी दूर जाकर आखिरकार वो कपड़े कहाँ बदलती होगी। साथ ही इस टाइम पे एम्प्रेस के अट्रैक्टिव फिगर को देखते हुए जॉन की आंखें मसाल जैसी जल रही होती है। जॉन तुरंत ही कहता है ये सचमुच काफ़ी ब्यूटीफुल है, हालांकि मुझे पता है कि एम्प्रेस ऐसा जानबूझकर कर रही है, फिर भी मैं इसे देखने से खुद को रोक नहीं पा रहा। हालांकि जॉन तुरंत ही एम्प्रेस को जी भर के देखने के बाद तुरंत ही के किंग के पास जाता है जिसे रोप ने बांध रखा होता है। साथ ही बेचारा काफ़ी उदास लग रहा होता है, उसे उम्मीद नहीं थी कि उसे भागने भी नहीं दिया जाएगा। तभी जॉन कहता है तुम में कुछ तो दम है, फॉर्मेशन ब्रेक करने के लिए तुमने अपनी बॉडी को ही उड़ा दिया, बहुत सही, लेकिन मुझे डर है कि तुम आज यहाँ से जा नहीं सकते। जॉन ने जैसे ही कहा होता है के किंग सुनने के बाद हंसने लगता है और तुरंत ही कहता है यहाँ फाइट में मरने से बेहतर है कि अंत में तीन बेवकूफ़ मुझसे हार गए, साथ ही यह रोप इसने मुझे रोक दिया। इतना कहने के बाद अचानक ही उसकी इल्यूजनरी रियल्म की स्पिरिचुअल पावर अपेयर होती है और के किंग का टारगेट इस बार जो यान नहीं बल्कि ऐसा लग रहा होता है कि ये डायमंड सीलिंग रोप होती है जिसने उसे बांधा था, वो सीधे तौर पर इस रोप की जो स्पिरिचुअलिटी उसे बिटाना चाहता था। दूसरी तरफ डायमंड रोप को भी खतरे का एहसास हो जाता है और वो तुरंत ही के किंग की बॉडी से उड़ गई होती है और एम्प्रेस की तरफ आ गई होती, जैसे कि उसने एम्प्रेस को अपने मास्टर के तौर पर एक्सेप्ट कर लिया हो। तभी के किंग अपनी निगाहों का पीछा करते हुए एम्प्रेस की तरफ देखता है और उसकी आंखें सिकुड़ जाती हैं। जाहिर तौर पर उसे एम्प्रेस को रिकॉग्नाइज कर लिया होता है। हालांकि एम्प्रेस हमेशा से ही वहाँ थी, लेकिन जो यान को नहीं पता होता कि जब वो सामने नहीं आना चाहती तो यहाँ कोई भी नहीं है जो उसका अंदाजा लगा सके कि एम्प्रेस कहाँ पर है। एम्प्रेस हमेशा से ही जॉन के अगल बगल थी, लेकिन कोई उसे देख नहीं पा रहा था। किंग भी यहाँ पर डरा हुआ लग रहा होता है और फिर बिना किसी कहे पीछे की तरफ भागने लगता है। जॉन ने तुरंत अपने पीछे के मार्शल विंग्स को कंडेंस करके उसे पकड़ने की तैयारी कर ली होती है।
तभी आवाज़ आती है, वन टू थ्री ब्लास्ट। और ये एम्प्रेस की प्यारी सी तोतली सी आवाज़ होती है और केकिंग जो सौ फीट दूर पर गया होता है, अचानक ही उसकी पूरी बॉडी गुब्बारे की तरफ फैल जाती है और फट जाती है। हवा के बीच में खून और धुआं फैल गया होता है। जाहिर तौर पर ऐसा लगा जैसे कोई लाइटिंग स्ट्राइक उसके ऊपर हो गई हो, लेकिन आसपास कोई भी फ्लक्चुएशन महसूस नहीं हुआ था। ऐसा लग रहा था कि एम्प्रेस ने केवल अपने बर्ड से ही केकिंग को मार डाला। हवा के बीच में खून ही खून की स्मेल फैली हुई होती है। जाहिर तौर पर बिजली का कोई भी उतार चढ़ाव नहीं होता। और कैंकिंग के ब्लास्ट के बाद लुओ सेंग और तीनों लोग भी जाग गए होते और इस सीन को देखकर हैरान रह गए होते हैं। उनके चेहरे कांप रहे होते हैं और यह ब्लड मिस्ट अभी भी वहां पे होती जो खत्म नहीं हुई थी। जोयान इस मिस्ट में भागते हुए देखा जा सकता था। एक क्षण बाद उसके चेहरे पर एक स्माइल होती है और जो यान जैसे ही बाहर आता है तो वो देखता है सब कोई कि जॉन के हाथ में केकिंग की स्टोरेज रिंग थी। जॉन काफी खुश होता है कि चलो ये स्टोरेज रिंग ठीक डिस्ट्रॉय नहीं हुई। दूसरी तरफ एम्प्रेस तुरंत ही जॉन के पास आती है, लेकिन उसके चेहरे पर कोई खुशी नहीं होती, बल्कि वो बिल्कुल उदास होती है, जैसे कि उसने कोई गलती कर दी और वो जॉन को उदास तरीके से देख रही होती है और तुरंत ही कहती है वो मुझे माफ़ कर दीजिएगा माय डियर हस्बैंड, हाँ मैंने आपकी बात नहीं मानी और उसे मार डाला, मुझे नहीं पता था कि वो इतना वीक है। तभी जॉन कहता है अरे इसके लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, मेरे लिए इस पर्सन से निपटना वाकई मुश्किल था। इसकी जो एल्यूजनरी रियलम की स्पिरिचुअल पावर वाकई काफ़ी स्ट्रांग थी, मेरा उसके साथ कोई भी मुकाबला नहीं था। जॉन हेल्पलेस तरीके से स्माइल करता है और सोच समझ कर जो है उनकी तारीफ भी करता है। दोस्तों बिंगुन रेबिट तुरंत ही कहता है चल मक्खन लगा रहा है। दूसरी तरफ लोग अभी भी हैरान होते हैं कि यहाँ हुआ क्या था, मामला कुछ समझ ना आया। हालांकि इस टाइम पे तभी एम्प्रेस कहती है इस टाइम पे ताक्सू लेवल का ताक्सू वर्ल्ड का एक बंदा यहाँ पर आ गया है, तो माय डियर अभी आपकी क्या स्ट्रेटजी है। जैसे जियान केकिंग की स्टोरेज रिंग में खोजबीन कर रहा होता है, एम्प्रेस धीरे से जॉन की तरफ देखती है, जो सुनकर जॉन तुरंत ही अपना सिर उठाता है और जॉन की आंखें किलिंग इंटेंट टोरे से भरी हुई होती हैं, जिसे देखकर तो साफ देखा जा सकता था कि ताइक्सू वर्ल्ड से जॉन कितनी नफरत करता है। जॉन तुरंत ही कहता है जूची हंटर पैलेस का सामना करने से पहले हमें इनसे निपटना होगा, क्योंकि जो यार और जूची का लक तो एक साथ फाइट करने का पहले से ही डिसाइडेड है, जबकि ताइक्सू वर्ल्ड के साथ अभी जॉन का कोई भी लेना देना नहीं है, इसलिए जॉन पहले अपने और अपने वर्ल्ड पर ज्यादा ध्यान देगा। आखिरकार सेनेक्सी वर्ल्ड उसका घर था और उसके पास जो कुछ भी है वो सेनेक्सी वर्ल्ड द्वारा दिया गया है, इसीलिए उसका पहला थॉट हंटर गॉड पैलेस या जूची नहीं बल्कि ताइक्सू वर्ल्ड है, ताकि इन्हें निपटा दो और इसके बाद शांति से जूची को मारो। तभी एम्प्रेस भी हिला देती है अपना सिर। साथ ही एम्प्रेस कहती है उन्हें पावर का यूज करके अलग कर दिया गया था, लेकिन वो केवल ऊपर बढ़ बढ़ कर ही एक साथ आ सकते हैं। दूसरे जॉन की आंखें भी सिकुड़ गई होती है और आंखों में किलिंग इंटेंट और स्ट्रांग हो गया होता है कि उन्हें ऐसे मारना सबसे अच्छा टाइम होगा। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती है हमें उन तीनों के साथ क्या करना है, और इसके बाद वो फिर दूर लुओ सेंग और बाकी लोग की तरफ देखती है। दूसरी तरफ ताई किंग और युग जियाओ पहले ही जाग चुके होते हैं, लेकिन जॉन कुछ नहीं कहता। उसकी आंखों को देखकर दोनों समझ गए होते कि जॉन क्या चाहता है, इसलिए वो बिना किसी हैरानगी के तुरंत ही आगे की तरफ आते हैं। हालांकि वो क्रूअल्टी से जियान को देख रहे होते कि बड़ा हरामी आदमी है यार, लेकिन वो अपनी स्टोरेज रिंग निकाल कर जॉन के हाथों में रख देते हैं। साथ ही जॉन उनकी चार पैटर्न पिल्स को भी ले लेता है, डेमोनिक एनर्जी वाली, और उन पिलों को जॉन जैसे ही एब्जॉर्ब करता है तो जॉन की जो ग्रीन पिल होती है वो तेजी से बढ़ने लगती है और इन चार पिल के बाद जोयान की बॉडी में जो पिल ग्रीन थी और जिसके अंदर 36 लाइनें थी वो बढ़कर 50 लाइन्स तक पहुंच गई होती है। हालांकि इस तरीके की किलिंग के तहत अभी भी रियल लेवल तक पहुंचने के लिए कुछ देरी थी। इस समय जॉन के हाथों में एक फ्रूट भी निकलता है जिसे जॉन बिना इसकी चाहत के खा लेता है। अब जॉन का सुधार करने का इरादा था क्योंकि जॉन की बॉडी में 1.2 बिलियन कोई पहले ही कंडेंस हो चुकी थी और जॉन इसे धीरे धीरे और भी कंडेंस कर सकता था। साथ ही अगर स्पीड यही रही तो जॉन को उम्मीद थी कि नाइन स्टार फाइटिंग गॉड के लेटेस्ट स्टेज तक पहुंचना मुश्किल नहीं होगा। जिसके बाद जॉन दूसरा फिर तीसरा फ्रूट स्वेलो कर लेता है और जॉन की जो कुई होती है वो 1.3 बिलियन तक हो गई होती है और हर एक सक्सेस के बाद जोयान की ओरिजिन कुई सी में इंक्रीमेंट हो रहा होता है, लेकिन ये धीरे धीरे अब धीमा होता जा रहा होता है। साथ ही ऐसा लग रहा होता है कि अब ये क्वालिटी चेंज की तरफ बढ़ रहा है। तभी यान कहता है लेकिन अभी तक कोई सफलता नहीं मिली, ये 1.3 से ब्रेक थ्रू कर ही नहीं रहा। मुझे नाइन स्टार फाइटिंग गॉड के लेटेस्ट स्टेज पर पहुंचने के लिए 1.5 बिलियन तक पहुंचना होगा। हालांकि जॉन जल्दबाजी में नहीं होता, लेकिन टाइम बीतने के साथ साथ उसकी पावर में सुधार होता जाएगा। जॉन तुरंत कहता है मेरी कल्टीवेशन में जब मैं फाइटिंग गॉड के लेटेस्ट स्टेज पर पहुंच जाऊंगा तो मुझे इमॉर्टल लेवल की तैयारी करनी होगी, इसीलिए अब मुझे कल्टीवेशन में बहुत ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। लेकिन अब जॉन इन चीज़ों को इतना ज़्यादा कंट्रोल नहीं कर सकता था। अब उसका एकमात्र थॉट अपनी पावर को सुधारना और अपने फाउंडेशन को स्टेबल रखना है और जब तक मौका या चांस है जो यान बिल्कुल भी संकोच नहीं करेगा। जिसके बाद जॉन तुरंत कह रहा है चलो चले और लोगों को मारे। जो सुनकर ताई किंग युग जियाओ दोनों ही दंग रह जाते इससे पहले कि वो कुछ कह पाते। जॉन रेनबो लाइट में बदलकर आगे की तरफ बढ़ जाता है। दूसरी तरफ सिक्स फ्लोर पर एक और जगह पर अभी भी एक फिगर खड़ी हुई होती है और उसकी पूरी बॉडी पर लाल रंग का आर्मर होता है। चारों तरफ लगभग सात या आठ लाशें होती हैं जिनकी बॉडी से एक गोल्डन हार्ट निकाल लिया गया होता है। साथ ही वो उस हार्ट को कुचलकर उसके इमॉर्टल एसेंस ऑफ ब्लड को उसके बाएं से अपने आर्मर के अंदर डाल रहा होता है। और ये कोई और नहीं बल्कि ताइक्सू वर्ल्ड की फिगर होती है जिसके बारे में एम्प्रेस ने कहा था कि वो सिक्स्थ लेवल पर आ चुका है। जाहिर तौर पर यहाँ एंटर करने के बाद उसका टारगेट जो यान नहीं था बल्कि इमॉर्टल लेवल के वॉरियर को मारकर उनका एसेंस इकट्ठा करना था, क्योंकि जितने ज्यादा पावरफुल इमॉर्टल उसके पास होंगे उसकी पावर भी उतनी ही ज्यादा होगी। वो तुरंत ही कह रहा है जी जी ये बुरी जगह नहीं है, यहाँ बहुत सारे इमॉर्टल हैं, लेकिन अफसोस की बात कि पांचों डिवाइन क्रिस्टल पहले से ही भरे हुए हैं। इस फिगर को बड़बड़ाता हुआ देखा जा सकता था और उसके चारों तरफ अभी भी जो ऑरा था वो काफी स्ट्रॉन्ग था। जिसके बाद यहाँ का सफाई करने के बाद ऐसा लग रहा था कि ये सेवेंथ फ्लोर पर जाने के लिए तैयार था, क्योंकि उसे अभी भी किलिंग करना कंटिन्यू रखना था और इमॉर्टल पावर को अब्जॉर्ब करना नहीं। हालांकि सातवें लेवल पर आने के बाद जैसे ही बंदा अभी अभी स्टेबल हुआ था, अचानक ही एक लाइट उसकी तरफ बढ़ने लगती है, जो देखकर वो बंदा तुरंत ही उस ब्लैक लाइट को रोक देता है और दूर की तरफ फेंक देता है। और ये ब्लैक लाइट और कुछ नहीं बल्कि जो यान का वाहुआंग रूलर होता है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है इंटरेस्टिंग, इस टावर में एंटर होने के बाद मैंने कई इमॉर्टल लेवल के वॉरियर को मारा, लेकिन किसी ने भी सामने से आकर मुझसे फाइट करने की हिम्मत नहीं की। चलो किसी में तो दम है जो दरवाजे में आकर पहल करता है। और ऐसा कहते हुए बंदा हंसने लगता है। दूसरा जॉन की फिगर क्लोज पे क्लोज आती जा रही होती है और उसके हाथ का बाहुआंग रूलर कांप रहा होता है। जिसके बाद जॉन ताइक्सू वर्ल्ड के इस बंदे की कोल्ड आई को देखता है। जिसके बाद ताइक्सू वर्ल्ड का बंदा जॉन के ऑरे को फील करते हुए कहता है इतना कमजोर हो रहा, हाँ, आज मैं अच्छे मूड में हूँ, इसलिए बाहर निकल जाओ, मैं तुम्हें नहीं मारूंगा। चल बच्चे, एंजॉय करो। तभी एम्प्रेस कहती, पति क्या आप चाहते हैं कि मैं एक्शन लूँ? अगर आप कहेंगे तो मैं मौज मस्ती के साथ इसे दौड़ा दौड़ा कर और पीट पीट कर मारूंगी, तुरंत बिल्कुल नहीं मारूंगी। जब आपका मन हो तो आप भी इसे निपटने के लिए एक्शन ले सकते हैं। तभी यान कहता है, युआनर, इस तरीके की चिड्डो गिड्डो के लिए आपको एक्शन लेने की जरूरत नहीं है, मैं अकेले काफ़ी हूँ। जिसके बाद युआन ताइकिंग और यूजियाओ की तरफ देखते हुए कहता है, चलो। जो सुनकर ताइकिंग और युगजियाओ दोनों ही एक दूसरे को देखते हुए स्माइल कर सकते हैं, क्योंकि अगर वो सफल नहीं हुए तो एम्प्रेस शायद उन्हें पीट पीट कर मार डालेगी। तभी यान कहता है, मुझे विश्वास है कि आप दोनों उनसे निपट सकते हैं। जॉन ने ताइकिंग और युगजियाओ को सीरियसली देखा होता है, जो देखकर वो तुरंत ही कहती है, सर ये जो एक्सपर्ट है वो ताइक्सू वर्ल्ड का है, ये वास्तव में हमारे बारे में बहुत अच्छे से सोचता है, इसीलिए हमें इससे क्यों लड़ना चाहिए। युगजियाओ हैरान होता है। ताइकिंग भी अपना पांचवा कदम उठाती है और ये भाई फोर्थ स्टेप के थे, इसलिए इनकी पावर कम तो बिल्कुल भी नहीं थी, और अगर दोनों ही मिल जाएं तो ऑब्वियसली इससे निपटा जा सकता था। और जो यान के लिए जब इस बंदे ने कह दिया था कि आज मैं अच्छे मूड में हूँ और तुम्हें छोड़ता हूँ, तो इन्हें लग रहा होता बेकार में फाइट लेने की क्या जरूरत है। जो देखकर जॉन कहता है, वास्तव में अगर आप इस अकेले ताइक्सू वर्ल्ड के बंदे से नहीं निपट सकते तो आप दोनों के इतना स्ट्रांग होने का क्या ही फायदा है, मर जाना चाहिए आप दोनों को। साथ ही जॉन ने यह भी देखा था कि केकिंग के कंट्रोल से ये लोग बहुत पहले ही जाग चुके थे, लेकिन चुपचाप शांति से खड़े हुए होते हैं, ये देखते हुए कि अभी भी वो उसके कंट्रोल में है और एक्शन नहीं ले सकते। साथ ही जागने के बाद भी उन्होंने मदद करने का ऑप्शन चूज नहीं किया था। जो यान ने कभी नहीं सोचा था कि वास्तव में ये लोग ऐसा करेंगे। दोस्तों ताइक्सू वर्ल्ड के पावरफुल पर्सन की आंखें सिकुड़ गई होती है और वो तीन लोगों को कोल्ड आई से देखते हुए कहता है, देख रहा होता, हालांकि ऐसा लग रहा था कि वो एम्प्रेस को नहीं देख पा रहा, लेकिन अगले ही पल ताइकिंग और युगजियाओ बाहर की तरफ निकलते हैं और उन्हें ताइक्सू वर्ल्ड के बंदे का सामना करना पड़ता है। तब ये बंदा तुरंत कहता है, एक फिफ्थ स्टेप और दूसरा फोर्थ स्टेप, इंटरेस्टिंग। जिस पर्सन ने अभी कहा होता वो ताइक्सू वर्ल्ड का स्ट्रॉन्ग था। साथ ही ये बंदा तो फुल चिल होता है और स्माइल कर रहा होता है, उसे नहीं पता था कि उसके सामने क्या हो रहा है। साथ ही उसे यह भी नहीं पता था कि जो यान ही वो किलर है जिसने ताइक्सू वर्ल्ड के दो पावरफुल लोगों को मार डाला था। जिसके बाद वो बंदा तुरंत कहता है, मैं वैसे तुम्हारे ऊपर एक्शन लेना नहीं चाहता था, लेकिन ऐसा लगता है कि तुम मरना ही चाहते हो, तो फिर ठीक है, मैं इसमें तुम्हारी मदद करूंगा। और इसके बाद वो युग जियाओ की तरफ देखता है और अपनी बॉडी के आर्मर को एक्टिवेट कर लेता है और अगले ही पल वो उन दोनों की तरफ दौड़ने वाला पहला पर्सन होता है। और चाहे वो पहले के दो ताइक्सू वर्ल्ड के लोग हों या अब के ताइक्सू वर्ल्ड के लोगों को लेकर जो यान की जो थॉट थी वो एकदम क्लियर होती है। ये सभी लोग अग्रेसिव और अमेच्योर हैं। ये बस वही होता है ना कि बच्चे के हाथ में बंदूक पकड़ा दी, अब वो कहीं भी गोली चला सकता है। हालांकि जॉन ने पहले ताइकिंग और युगजाओ को जाने के लिए कहा था, लेकिन उसने वास्तव में नहीं सोचा था कि ये दोनों एक साथ भी ताइक्सू वर्ल्ड के इस बंदे को मार सकते हैं। आखिरकार वे अभी भी अपनी पूरी पावर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, भले ही जो यान उनकी जान का खतरा भी उन्हें दे दे, फिर भी जो यान के लिए उनको ऐसा करना यह अभी भी मुश्किल काम लग रहा था। साला जो यान अपने सामने के जब सीन देखता है तो ऐसा लग रहा था कि ये दोनों लोग खतरनाक बैटल में उलझे हुए हैं और खतरनाक ब्लास्ट भी हो रहे होते हैं। साथ ही इस खतरनाक फाइट के बाद भी ये लोग हारते हुए ही दिखाई दे रहे होते हैं।
हालांकि जॉन ने उन दोनों को आगे जाने के लिए कहा था क्योंकि जॉन के पास इस टाइम पे कुछ टाइम की जरूरत थी। जॉन अभी भी गोयान द्वारा बताए गए 24 हेवनली गेट को अपेयर करना चाहता था और 24 हेवनली इमॉर्टल गेट अपेयर करके देखना चाहता था कि क्या ये बंदा इसे झेल पाएगा या नहीं। हालांकि जॉन के लिए ऐसी फॉर्मेशन को क्रिएट करना अभी भी मुश्किल था, लेकिन फिर भी उसे डॉग आई की मदद की जरूरत थी। तभी डॉग आई तुरंत ही कहती है अगर आपके पास अगर इतनी ताकत नहीं है कि आप इसका यूज कर पाएं तो आपको दूसरों को परेशान नहीं करना चाहिए, ये बहुत बुरी आदत है, आप जानते हैं। गोयन यहाँ पे गुस्से में होता है और मन भी नहीं होता उसका मदद करने का, लेकिन उसके पास ऑप्शन भी नहीं था। आखिरकार यहाँ पे फाइट पहले ही स्टार्ट हो चुकी थी और तीन लोग तो लड़ भी रहे थे। और जब अटैक स्टार्ट होता है तो शुरुआत में ताइक्विंग, युगजिया और दोनों ने ही जॉन की उम्मीद के मुताबिक काफी खतरनाक अटैक करने शुरू कर दिए होते हैं। यहाँ तक कि कुछ टाइम के लिए वास्तव में इन लोगों का पल्ला भारी भी था। साथ ही इन दोनों ने लॉन्ग स्लॉट पकड़ रखी होती है और स्लॉट की जो एनर्जी होती है ताइक्सू वर्ल्ड के बंदे को पीछे की तरफ भेज रही होती है। साथ ही इसके व्हाइट गॉड आर्मर पर भी चिंगारियां उड़ रही होती है। वास्तव में व्हाइट गॉड आर्मर सेफ नहीं है, लेकिन होने वाली जो डैमेज उसे एक पल के लिए लिक्विड में बदलता है और वापस से वो ठीक हो जाता है, जिससे आर्मर को बिल्कुल भी नुकसान नहीं हो रहा होता। लेकिन ऐसा लग रहा था कि इन दोनों के खतरनाक अटैकों ने ताइक्सू वर्ल्ड के इस बंदे को परेशान कर दिया था। लेकिन बाद वाले ने अपनी चेस्ट को थपथपाते हुए देखा जाता है और अचानक उसका जो ब्लैक आर्मर होता है उसमें ब्लड की एक लेयर चढ़ जाती है और रेड लाइट फूट पड़ती है, जो काफी पावरफुल ऑरा होता है। जिसके बाद व्हाइट गॉड आर्मर के नीचे उसकी फिगर देखी जाती है। उसके पैरों के नीचे व्हाइट कांप रहा होता है, जैसे कि डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और उसने पहले युग जियाओ की तरफ अटैक किया होता है। साथ ही वो यहाँ पे फाइट कर रहा होता है तो उसने बिल्कुल भी होशियारी दिखाने की हिम्मत नहीं की होती, बल्कि उसने देखा होता है कि युग जियाओ यहाँ पे कमजोर है, इसीलिए उसने सबसे पहला अटैक युग जियाओ पे किया होता है। साथ ही उसका जो पंच होता है थंडर जितना स्ट्रॉन्ग और फास्ट होता है। साथ ही इमॉर्टल पावर के साथ ये पंच तुरंत ही दो गुना पावरफुल हो गया होता है। दूसरा युग जियाओ का जो चेहरा होता है अचानक ही सिकुड़ गया होता है। हालांकि वो हिचकिचा रहा होता है लेकिन इसे दिखाने की हिम्मत नहीं करता। और उसके हाथ में एक घोस्ट बॉडी कंडेंस होती है जो कि एक रिच इमॉर्टल पावर होती है। हालांकि ताइक्सू वर्ल्ड के इस स्ट्रॉन्ग बंदे ने कभी भी डॉच नहीं किया होता। अगर जो यान पर अटैक करना चाहता है तो उसे अभी भी नहीं पता था कि क्या इसका इम्पैक्ट होगा। मतलब युग जियाओ पर अटैक करना चाहता था, उसे नहीं पता था कि इसका क्या इम्पैक्ट होगा। हालांकि तभी एक ब्लास्ट होता है और उसका पंच सीधा ही युग जियाओ के लाइट सेबर से जाकर टकराता है और ये तुरंत ही डिस्ट्रॉय हो जाता है। हालांकि लाइट सेबर ब्रेक हो गया होता है, जबकि ताइक्सू वर्ल्ड के स्ट्रॉन्ग मैन की स्पीड घटने की बजाय बढ़ गई होती है और वो ग्रीन लाइट में बदल गया होता है। साथ ही अगले ही पल वो एक किलिंग इंटेंट और के साथ सीधा ही युग जियाओ के सामने अपीयर होता है। जैसे ये फिस्ट उससे टकराने वाली होती कि तभी अचानक इंपॉर्टेंट मूवमेंट पे युग जियाओ की बॉडी पे एक लाइट ग्लो होती है जो कि उसका स्ट्रॉन्ग डिफेंस इनर आर्मर होता है। और बस एक दबी हुई आवाज आती है और उसके पीछे की तरफ उसने गोली मार दी होती है। साथ ही उसका इनर आर्मर और ज्यादा डैमेज हो गया होता है। लेकिन ताइक्सू वर्ल्ड का जो ये बंदा होता है काफी ज्यादा जल्दबाजी में होता है और युग जियाओ को पकड़ने के लिए आगे की तरफ बढ़ता है और उसके सीधे ही सिर को पकड़ लेता है। साथ ही वो उसे अब सीधा ही जिंदा तोड़ देना चाहता था, साथ ही वो उसका दिल भी निकाल लेना चाहता था।
इसीलिए वो चेस्ट की तरफ पंच मारता है। लेकिन इसी टाइम पे ताई किंग की फिगर दिखाई देती है और वो अपनी लॉन्ग स्लॉट को खींचते हुए तुरंत ही कहती है, nine death of holy sword. Tai King इस टाइम पे पूरी भंड गुस्से में होती है और स्लॉट से भी जो इंटेंट रिलीज हो रही होती है वो काफी स्ट्रॉन्ग। साथ ही ऐसा लग रहा था कि ताई किंग और युगजियाओ बेशक दिखावा नहीं कर रहे। साथ ही जॉन जानता था कि बेशक ये लोग दिखावा करना भी चाहते हो, लेकिन फिर भी उन्हें उम्मीद नहीं थी कि ताइक्सू वर्ल्ड का बंदा इतना स्ट्रॉन्ग होगा। और जब जियान ये देखता है तो उसकी आंखें सिकुड़ गई होती, क्योंकि उसके सामने के ताइक्सू वर्ल्ड के पर्सन से इन दोनों का ही निपटना मुश्किल था। साथ ही ऐसा लग रहा था कि उन दोनों से स्ट्रॉन्ग है जिससे उसने पहले मारा था। साथ ही अगर ताइकिंग ने अभी टाइम पर अटैक नहीं किया होता तो युगजियाओ के दिल को तो चीर दिया गया होता। इस टाइम तक जॉन का फॉर्मेशन भी क्रिएट हो चुका होता, लेकिन वैक्सीन लेने की जल्दबाजी में नहीं था। वो देखना चाहता था कि ताइकिंग उसे कितनी देर तक लड़ सकती है। साथ ही जॉन ये भी देखना चाहता था कि क्या वो ताइकिंग की मदद से कुछ हासिल कर सकता है। एग्जाम्पल के लिए कि क्या हंटर गॉड पैलेस के साथ ताइक्सू वर्ल्ड की मिली भगत थी या नहीं। हालांकि मौजूदा सुराग अभी भी कंफर्म फील होते, लेकिन बेहतर होगा कि जॉन और भी ज्यादा प्रूफ के साथ खड़ा रहे। दोनों के बीच जो फाइट होती है वो और ज्यादा भयंकर होती जा रही होती है। युगजाओ ने भी अपना सिर ठीक कर लिया होता है और बॉडी को ठीक कर लिया होता है, क्योंकि मोटर लेवल की रिकवरी स्पीड काफी तेज थी। जिसके बाद वो सीरियस होकर तुरंत ही फाइट में पार्टिसिपेट करता है। हालांकि पावर में बहुत बड़ा अंतर था, लेकिन केवल ताइकिंग ही उसका मुकाबला कर सकती थी। हालांकि इस ताइक्सू वर्ल्ड के बंदे ने एक बार फिर से युगजाओ की तरफ ही अटैक किया होता है, जिससे युगजाओ एक बार फिर से हैवीली इंजर्ड हो जाता है। ऐसा लग रहा था ये ताइकिंग के साथ वन वी वन करना चाहता है। साथ ही इसका अग्रेशन धीरे धीरे धीमा होता जा रहा था, लेकिन ऐसा लग रहा था कि जैसे जैसे स्पीड धीमी हो रही है किलिंग इंटेंट बढ़ता जा रहा है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है फोर स्टेप और फिफ्थ स्टेप। इस लेवल के मॉडल्स के साथ कॉम्पिटिट करना काफी ज्यादा रेयर है, आपके साथ कल्टीवेट करना अच्छा थॉट है। और ऐसा कहते हुए ताइक्सू वर्ल्ड का बंदा काफी हैरान लग रहा होता है, लेकिन उसकी आवाज एकदम शांत होती है। दूसरी तरफ भले ही ताइकिंग के दिल में इससे लड़ने के थॉट हो या ना हो, वो केवल चुपचाप मुंह जकड़ के इससे लड़ सकती थी। आखिरकार अगर जीतना आसान नहीं था तो ताइकिंग को हराना भी आसान नहीं था। इसीलिए वो युगजियाओ को हैवीली इंजर्ड करके ताइकिंग के साथ वन वी वन करना चाहता था, ताकि ताइकिंग को हराने का उसके पास मौका हो। साथ ही उसकी नज़र में यही था कि ताइकिंग यहाँ पर सबसे स्ट्रांग है और जब तक वो ताइकिंग को मार देगा बाकियों को मारना चुटकी बजाने जितना आसान होगा। जहां तक जॉन की बात है, वो अभी भी शांत खड़ा होता है और दोनों को लड़ता हुआ देख रहा होता है। इस टाइम पे ताइक्सू वर्ल्ड का बंदा देख रहा होता है कि जो यान की फोरहेड ग्लो हो रही है। तभी जो यान के दिमाग में अचानक एक थॉट आता है और जो यान के वाइड स्प्रेड टावर के अंदर नाइन कॉपी में ताइक्सू वर्ल्ड का क्लोन हाथ उठाता है और उसके हाथ में क्वाइट नंबर लिखा हुआ होता है nine two three eight ninety three eight nine three, क्योंकि दोनों के आर्मर को मिलाने के बाद जो यान को जो पहली बार सामने आया था वो नाइन टू सेवन था, उसके बाद नाइन एट नाइन थ्री, जिससे जॉन को अपर रियल अपर वाले लेवल पर प्रमोट किया गया था। जाहिर तौर पर इन संख्याओं का अपना मतलब होना चाहिए। साथ ही क्या ये संख्याएं नाम हो सकती हैं? जाहिर तौर पर इन्हें नाम के जैसा ही कुछ होना चाहिए, क्योंकि आर्मर्स को मिलाने के बाद ही जॉन को ये नंबर मिल रहे थे। साथ ही जॉन तुरंत कहता है क्या ऐसा हो सकता है कि ये नंबर्स बीच के लेवल हों?
तभी अचानक ही एक तेज टकराने की आवाज़ आती है और ताइकिंग लड़खड़ाते हुए पीछे की तरफ जाती है। ऐसा लग रहा था कि वो अभी भी ताइक्सु वर्ल्ड के आदमी के लिए मैच नहीं है और उसे हराने में कैपेबल नहीं। ताइकिंग के हाथ में कोई भी फायदा नहीं होता, जो देखकर जॉन क्या सिकुड़ जाती हैं। और उसका जो 24 एमोर्टल गेट तैयार था, ताइकिंग की प्रेजेंस को देखते हुए जॉन तुरंत ही उसे बढ़ा देता है जब तक जॉन एक्शन लेता है, क्योंकि वो जानता था कि अगर ताइकिंग ताइक्सु बंद के ताइक्सु वर्ल्ड के बंदे से लड़ती रही तो थोड़े टाइम के अंदर कोई भी नतीजा नहीं होगा। साथ ही जो यान जानता था कि वो ताइक्सु वर्ल्ड के बंदे को मार भी नहीं पाएगी, इसलिए जॉन ने उसे इस फॉर्मेशन से घेर लिया होता है। साथ ही भले ही यहाँ पे हंटर गॉड पैलेस और ताइक्सु वर्ल्ड एक साथ शामिल हो चुके हों या नहीं, जॉन ने पहले से ही अपने दिल में इसका जवाब ढूंढ लिया था। इसके अलावा जॉन के दिल में एक नई स्ट्रैटेजी भी होती है, इसीलिए उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि दोनों शामिल हैं या नहीं। उसकी सोलिटर क्लोन की इन एनर्जी 24 इमॉर्टल गॉड गेट को एक्टिवेट कर देती है, जिसका स्पिरिचुअल प्रेशर सीधा ही इस बंदे की तरफ पड़ने लगता है। साथ ही इस टाइम पे ताइकिंग को भी एक किलिंग इंटेंट महसूस होता है, क्योंकि इस फॉर्मेशन का इंटेंट ताइकिंग की तरफ भी था। जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है, मैंने तुम्हें उसे मारकर जिंदा रहने का मौका दिया था, लेकिन तुमने बाद वाली चीज चूज की। जॉन की आवाज कोल्ड हो गई होती, जो सुनकर ताइकिंग को अपनी खोपड़ी सुन्न महसूस होती। कम से कम उसने तो कोई भी खामी सोन नहीं की थी। ऐसा लग रहा था कि वास्तव में उसने पूरी ताकत के साथ ताइक्सु वर्ल्ड के बंदे के साथ फाइट की है। हालांकि वो साफ तौर पर जानती थी कि उसे सारी पावर का यूज करना ही होगा, या फिर दूसरे वर्ड में क्या वो अपनी पूरी पावर का यूज कर सकती है। आखिरकार यूकिंग से उसे मैसेज मिला था कि उसे जोयान को नाइन्थ फ्लोर तक लेकर आना है और जब तक वो नाइन्थ फ्लोर पर नहीं पहुंच जाते तब तक कोई भी गलती नहीं करनी है, उसके बाद वो आसानी से बच सकते हैं। और यही एक बात था कि ताइकिंग रास्ते में बहुत कम बात कर रही थी ताकि कोई भी कमी सो ना हो, लेकिन ऐसा लग रहा था कि उसने अभी भी जान को कम करके आका था और उसके दिल में अब कोई भी लक नहीं था। उसके लिए छिपना इम्पॉसिबल था, उसके सामने ताइक्सू वर्ल्ड का बंदा था। सत्य ऐसा लग रहा था कि अब उसके पास कोई भी ऑप्शन नहीं। तभी वो तुरंत ही कहती है, मास्टर टाइक्सू, मैं हंटर गॉड पहले से हूँ, अब हमारे पास बचने का केवल एक ही ऑप्शन है, क्या मैं सेना में शामिल होना होगा? उसके साथ मत लड़ो, भागो भागो भागो। ताइकिंग ने ये ट्रांसमिशन के साथ कहा होता है, सोल ट्रांसमिशन के साथ, लेकिन ये सोल ट्रांसमिशन जॉन से कैसे छिप सकता था, जिसके पास वास्तव में स्पिरिचुअल पावर भी है और सोलिटर क्लोन भी। इसलिए जॉन ये सुनकर हंसते हुए कहता है, युआनर, उसका सोल ब्लड डिस्ट्रॉय कर दो। जो सुनकर एम्प्रेस सिर हिलाती है और अगले ही पल उसकी हथेली में ब्लड दिखाई देता है। एम्प्रेस की बॉडी में जैसे ही दो ब्लड दिखाई देते हैं वो तुरंत ही दो शैडो में बदल जाते हैं और एम्प्रेस तुरंत ही उन्हें हल्का सा दबाती है। और इसके दबाते ही ताइकिंग को अचानक ही कुछ महसूस होता है, उसकी आंखें चौड़ी हो गई होती है और पुतलियां सिकुड़ने लगी होती हैं। एम्प्रेस की जेड जैसी हथेली के अंदर ये दोनों ही बूंदें कांप रही होती हैं और सेम ताइकिंग की बॉडी भी अचानक उसकी ब्लड बॉडी और स्किन झुलसने लगती है। और ये सोल ब्लड का डिसएडवांटेज था। ताइकिंग जोर जोर से सांस ले रही थी, भले ही सोल ब्लड से वो मरे ना, लेकिन उसकी सोल काफी ज्यादा इंजर्ड हो जाएगी, जिससे उबरने के लिए उसे कम से कम कई महीनों का टाइम लगेगा। यहाँ तक कि इतनी ज्यादा भी कि उसे आसानी से मारा भी जा सकता था एक कमजोर पर्सन के द्वारा भी।
यहाँ पे ताइकिंग के सामने एक फिगर आती है और ताइकिंग अपना सिर नीचे करती है, तभी उसकी फिस्ट अटैक ताइकिंग से जाकर टकराती है और ताइकिंग हेवीली इंजर्ड हो गई थी और ये सोल ब्लड का डिसएडवांटेज था। जहां तक ताइक्सू वर्ल्ड के बंदे की बात होती वो उसका मदद करने के लिए नहीं आता, क्योंकि उसे ताइकिंग की बातों पर विश्वास नहीं था, बल्कि वो जॉन की तरफ देखकर एक्शन के लिए तैयार हो जाता है। साथ ही उसे ये काफी अजीब भी लग रहा होता है कि जब वो एक ग्रुप में थे तो वो एक दूसरे के खिलाफ क्यों लड़ रहे थे। दूर छोर पर जोयान ने भी ताइकिंग के खिलाफ कोई हाथ नहीं उठाया होता और इमॉर्टल ब्लड एसेंस छीनने के बाद सीधे उसने ताइकिंग की सोल की खोज की होती और बेहद तेज दर्दनाक चीख आती है। हालांकि ये सीन युग जियाओ की आंखों में गिर गया होता है, जो अभी अभी दूर थोड़ा ठीक खड़ा हुआ था। सोल सर्च के बाद जोयान की आंखें एकदम कोल्ड होती हैं, लेकिन उसे वो इन्फॉर्मेशन नहीं मिली थी जो जॉन चाहता था। जाहिर तौर पर ताइकिंग ने अपने अंत को जानने के बाद अपनी मेमोरी का आधा पार्ट मिटा दिया था, लेकिन ऐसा लग रहा था यह मिटाना सिर्फ एक छिपाव था जिसने जॉन का और शक बढ़ा दिया होता है। जिसके बाद लेक फिफ्थ रैंक के एम्परर इमॉर्टल की मौत हुई होती है, इसीलिए जॉन तुरंत ही अपनी फ्लेम का यूज करके उसे जला देता। हालांकि उसकी बॉडी के अंदर इमॉर्टल बोन्स थी, लेकिन जो यान की फ्लेम उसे रिफाइन कर देती है और उसके इमॉर्टल एसेंस को रख लेती है। साथ ही पिछले प्रॉफिट के अलावा जॉन ने अब इमॉर्टल ब्लड की एट ड्रॉप्स को इकट्ठा किया होता है और जैसे जैसे पावर में सुधार होती जा रही होती है जॉन इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू करने के क्लोज होता है। तो ये ब्लड इफेक्ट भी काफी अच्छी तरीके से जोयान को हेल्प कर सकता था, लेकिन अगर इसके साथ जॉन इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू करना चाहता था तो अभी जॉन को और भी ज्यादा ग्रेट एफर्ट्स की जरूरत थी। दूसरा इस टाइम पे ताइक्सू वर्ल्ड का बंदा जॉन को ही देख रहा होता है कि जॉन ने अपने ही बंदे को क्यों मार दिया और वो काफी हैरान भी होता है। वो तुरंत ही कहता है ऐसा लगता है कि यह सोल ब्लड के कारण था, लेकिन अपने ही हेल्पर को मारना ये एकदम बेवकूफी है। लेकिन उसे लग रहा होता है कि जॉन अभी भी उसके पकड़ में है। दूसरे जॉन के हाथ में तो ताइकिंग की स्टोरेज रिंग होती है, जिसे देखकर जॉन खुश होता है क्योंकि इसके रिंग में काफी सारी डिवाइन कोई पिल थी जो काफी शानदार क्वांटिटी में थी। आखिरकार ये हंटर गॉड पैलेस के अंदर एक इमॉर्टल गॉड थी, तो इसके पास रिसोर्सेज तो ज्यादा होंगे ही। स्वाभाविक तौर पर बहुत सारे मैजिकल वेपन्स और आर्मर भी होते हैं। दूसरा ताइक्सू वर्ल्ड का बंदा काफी क्यूरियसली जॉन को देख रहा होता है, जो यान को इस स्टोरेज रिंग को देखते हुए। तभी जो यान तुरंत कहता है तुम्हें भी जीने की कोई जरूरत नहीं, तुम्हें भी मरना चाहिए। जॉन की बात को सुनकर ये बंदा हंसने लगता है और तुरंत ही कहता है सिर्फ एक इमॉर्टल बॉडी, क्या तुम्हें लगता है कि तुम मुझे मार सकते हो? तुम्हें अभी भी ऐसे लोगों के साथ एनिमी नहीं बनना चाहिए जिनका सामना तुम नहीं कर सकते। तभी जॉन तुरंत कहता है जब आप लोगों की बॉडी पर कब्जा करते हैं तो आप इतने इगोइस्टिक क्यों हैं? इस आर्मर के नीचे सिर्फ आप एक चींटी हैं और एक मुर्गा जिसे मैं अपने हाथ से जकड़ कर मार सकता हूँ। और जॉन की आवाज एकदम कोल्ड होती है, जो यान बातचीत में बिल्कुल भी कंजूस नहीं था। दूसरी तरफ ये बंदा काफी हैरान होता है और जॉन की बॉडी से आने वाले किलिंग इंटेंट को महसूस करके काफी हैरान होता है। वो तुरंत ही कहता है ऐसा लगता है कि तुम काफी अच्छी तरीके से तैयार हो और हमारे ताइक्सू वर्ल्ड के बारे में काफी कुछ जानते हो। साथ ही आवाज अब एकदम सीरियस हो गई होती है, जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है क्या ऐसा हो सकता है कि एट नाइन थ्री और नाइन टू सेवन आपके द्वारा मारे गए हैं। इस बंदे के अंदर अब कुछ हैरानगी होती है और वो गुस्से से जॉन को देख रहा होता है। तो चलो गाइस इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं एंड करेंगे और नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि क्या जियो यान इनसे फाइट करेगा, इन्हें मारेगा या छोड़ेगा। जो कुछ भी होगा देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड पे। Bye bye three family, good night. Like कर दो यार, कर दे भाई, कर दे, शर्म कर ले थोड़ा सा।
लाइक नहीं आया, थर्टी मिनट का ही वीडियो आएगा कल से।